वाराणसी में बड़ा हादसा हुआ है। काशी विश्वनाथ मंदिर के पास में बिल्कुल दो मकान ढह गए। मलबे में 8 लोग फंसे हुए थे, जिनमें से 6 लोगों का रेस्क्यू कर लिया गया। 2 लोग अभी भी मलबे में दबे हुए हैं, जिन्हें निकालने की कोशिश की जा रही है। काशी विश्वनाथ मंदिर के प्रवेश द्वार 4A को जाने वाली गली में यह हादसा हुआ है। एनडीआरएफ और पुलिसकर्मी रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटे हुए हैं। स्वास्थ्य विभाग की टीम भी मौके पर मौजूद है। मलबे में दबे हुए लोगों को खोजने के लिए डॉग स्क्वाड को भी बुलाया गया है। गली पतली है, रास्ता तंग है, इस वजह से रेस्क्यू में दिक्कतें आ रही हैं।
वाराणसी के काशी विश्वनाथ मंदिर के येलो जोन यानी गेट नंबर 4A की तरफ जाने वाली सिल्को गली मार्ग में आज तड़के सुबह एक बड़ा हादसा हुआ, जिसमें दो मकान धाराशाही हो गए। बताया जा रहा है कि मकान जर्जर थे और काफ़ी दिनों से मरम्मत की वहां पे ज़रूरत थी, लेकिन किन्हीं कारणों से ऐसा नहीं हो सका। देख सकते हैं अभी उस मलबे से उन लोगों को निकाला जा रहा है जो मलबे में फंसे हुए लोग हैं, और इसमें महिलाएं भी हैं, पुरुष भी हैं, बच्चे भी बताए जा रहे हैं। और ठीक पीछे जो बाउंड्री दिख रही है, जो दीवार दिख रही है, वो काशी विश्वनाथ मंदिर की है। 4 नंबर गेट जो नया 4A सिल्को गली मार्ग बना है, जहां से दर्शनार्थी आते जाते भी हैं, उस मार्ग पर ये बड़ी घटना हुई है, जहां पर देख सकते हैं दो मकान यहां पर गिरे हैं और उसमें से अभी रेस्क्यू मिशन जारी है, राहत बचाव कार्य चल रहा है, जिसमें पुलिस टीम मौजूद है, एनडीआरएफ के जवान मौजूद हैं, मेडिकल टीम मौजूद है, डॉग स्क्वाड मौजूद है और इस तरह से काफ़ी समय से ये रेस्क्यू मिशन चलाया जा रहा है, राहत बचाव का कार्य चलाया जा रहा है। तो देख सकते हैं काफ़ी तंग गली है और इस तरह से लिफ्ट करके एक युवक को मलबे से निकाला जा रहा है, जो एनडीआरएफ के जवान ऊंचाई वाले इमारतों पे चढ़े हुए हैं और लिफ्ट करते हुए युवक को निकाल रहे हैं। काफ़ी मुश्किल और पेचीदा ये रेस्क्यू मिशन है, लेकिन यहाँ पर पुलिस के जवान, एनडीआरएफ और मेडिकल टीम, साथ ही साथ जो जितनी एजेंसियां हैं वहाँ यहाँ पर मौजूद हैं। और सबसे बड़ी मुश्किल इस तंग रास्ते में आ रही है, जिसको सफल बनाने के लिए रेस्क्यू मिशन में जैसा बताया जा रहा है कि अभी तक 6 लोगों को निकाला जा चुका है, लेकिन इसके बावजूद 2 लोग अभी भी दबे हुए हैं, जैसा कि बनारस के पुलिस और प्रशासन के अधिकारी बता रहे हैं। रोशन जायसवाल, वाराणसी, आज तक।
बादल तोड़ बारिश ने राजस्थान में सैलाब ला दिया है। पाली, टोंक और बूंदी समेत तमाम जिलों में मूसलाधार बारिश के बाद हाईवे डूब गए हैं, शहर पानी पानी है। जिन अस्पतालों में इलाज होना चाहिए वो खुद पानी में डूबे हैं। यहां तक कि मंदिर परिसर में बरसाती नाले बहने लगे हैं।
राजस्थान में बारिश से बिगड़े हालात, हाईवे पर सैलाब, बह गई गाड़ियां, घरों में घुटनों तक पानी, मंदिर में बरसाती नाला। ये तस्वीरें राजस्थान के पाली जिले की हैं, जहां बादल ऐसे बरसे कि पूरा शहर पानी पानी हो गया। 17 घंटे की बारिश में ऐसा सैलाब आया कि मंदिर के अंदर भगवान जलमग्न हो गए तो बाहर दो बाइक बह गईं। अब जरा इन तस्वीरों को गौर से देखिए। ये वीडियो भारी बारिश के बीच फंसे कुछ युवकों ने बनाया। अचानक आए सैलाब में इनकी बाइक फंस गई। पानी का बहाव इतना तेज था कि ये लोग बाइक को बाहर निकालने की हिम्मत नहीं जुटा पाए। राजस्थान के कई शहरों में हुई मूसलाधार बारिश की वजह से नदी नाले उफान पर हैं और बांध ओवरफ्लो हो गए हैं। ये तस्वीरें बूंदी की हैं, जहां 24 घंटे की बारिश में जिला मुख्यालय से कई गांवों का संपर्क टूट गया। जयपुर कोटा रोड पर पिपलिया बांध का पानी काफी तेज रफ्तार से बहने लगा। कुछ लोग किनारे पर खड़े पानी के बहाव को देखते रहे तो कुछ अपनी जान पर खेलकर इस रास्ते को पार करते नजर आए। टोंक में करीब 10 घंटे बादल बरसे तो सड़कों पर कमर तक पानी भर गया। बारिश का असर सबसे ज्यादा उनियारा कस्बे में देखने को मिला, जहां सड़कों पर कमर तक पानी भर गया। टोंक सवाई माधोपुर हाईवे पानी में डूबा तो रफ्तार पर ब्रेक लग गया। उनियारा थाना परिसर में भी पानी भर गया। ये तस्वीरें जबलपुर के बरगी बांध की हैं, जो पूरी तरह से लबालब हो गया है। दिन में 2 बार बांध से पानी छोड़ा जा रहा है। बाढ़ से आ रहे पानी की वजह से नर्मदा नदी के तटीय इलाकों में बाढ़ के हालात पैदा हो गए हैं। घाटों पर मंदिर डूब गए हैं और निचले इलाकों में अलर्ट जारी किया गया है। पश्चिम बंगाल के बर्धमान जिले में बारिश और बाढ़ के हालात के बीच एक युवक की मौत हो गई। गांवों को शहर से जोड़ने वाले तमाम रास्ते जलमग्न हो चुके हैं। लोग जान पर खेलकर सैलाब के बीच से गुजर रहे हैं। दामोदर नदी, अजय नदी, कुन्नूर, खड़ी, ब्राह्मणी और भगीरथी समेत कई नदियों में बाढ़ आने से खेत, घर, दुकानें, पुल सब डूब गए हैं। सुजाता मेहरा, भवानी सिंह, मनोज तिवारी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, aaj tak.
आम आदमी पार्टी ने महाराष्ट्र में अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। आम आदमी पार्टी ने महाविकास अघाड़ी गठबंधन के साथ चुनाव लड़ने की संभावनाओं से इनकार किया। आम आदमी पार्टी ने कहा कि वो मुंबई की 36 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारेंगे। प्रदेश अध्यक्ष प्रीति शर्मा मेनन ने कहा कि राष्ट्रीय स्तर पर गठबंधन इंडिया के साथ पार्टी का अलायंस पहले की तरह काम करता रहेगा, लेकिन महाराष्ट्र के साथ चुनाव मिलकर लड़ने का यहां कोई प्लान नहीं है। लोकसभा चुनाव के समय भी कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच में पंजाब में समझौता नहीं हुआ है। अयोध्या दुष्कर्म पीड़िता को लखनऊ के क्वीन मैरी हॉस्पिटल में भर्ती करवाया गया। विशेषज्ञ डॉक्टर्स की टीम स्थिति का आकलन कर रही है। भदरसा दुष्कर्म कांड की पीड़िता हैवानियत के शिकार होकर गर्भवती हो गई थी। उसे इलाज के लिए महिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया था, लेकिन यहां पर विशेषज्ञ और आवश्यक संसाधनों की कमी थी और इसके चलते चिकित्सकों ने उसे बेहतर इलाज के लिए लखनऊ रेफर किया। रेप का आरोप समाजवादी पार्टी के नेता मोईद खान पर है। जयपुर के एक सरकारी स्कूल में छात्रा के साथ मारपीट का एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। वीडियो में एक महिला टीचर पढ़ाती दिखाई दे रही है। कुछ ही देर बाद वो टहलते हुए छात्रा के पास में पहुंचती है, उसके बाल पकड़कर जमीन पर पटक देती है। शिक्षिका की इस हरकत से छात्रा के हाथ में मोच आ गई, वो रोने लगती है। टीचर का दिल तब भी नहीं पसीजता है। वीडियो वायरल हुआ तो आला अधिकारी एक्शन में आए। मारपीट की यह तस्वीर बनी पार्क के महात्मा गांधी राजकीय विद्यालय की है। जिस बच्चे के साथ मारपीट की गई वो चौथी कक्षा में पढ़ती है। उधम सिंह नगर में ग्राम प्रधान पति की दबंगई सीसीटीवी में कैद हो गई। प्रधान के घर के बाहर लगे हैंडपंप पर एक युवक को पानी पीना भारी पड़ गया। युवक जिस समय पानी पी रहा था तभी प्रधान माया देवी घर से बाहर आई। युवक को पहले तो हड़काया, फिर वो जब नहीं माना तो प्रधान पति ने आकर युवक को डंडे से बुरी तरह पीटा और ये वीडियो सीसीटीवी में कैद हुआ। साथ ही किसी राह चलते शख्स ने अपने कैमरे में कैद भी कर लिया। इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि प्रधान पति हैंडपंप छूने पर किस कदर आग बबूला हुआ। युवक को सड़क पर पटक पटक कर पीटा भी। पेरिस ओलंपिक में यूं तो नीरज चोपड़ा और किशोर जेनम आज दोपहर जेवलिन थ्रो की क्वालिफाइंग दौर में जलवा बिखेरेंगे, लेकिन सबकी नजरें रहेंगी भारतीय हॉकी टीम पर। भारत और जर्मनी के बीच में सेमीफाइनल मुकाबला आज रात 10:30 बजे होगा। भारत ने ब्रिटेन और जर्मनी ने अर्जेंटीना को हराकर सेमीफाइनल में जगह बनाई। 1980 के बाद से पहली बार फाइनल में जगह बनाने के लिए भारत पूरी कोशिश करेगा। भारत के भरोसेमंद डिफेंडर अमित इस मुकाबले में नहीं खेल सकेंगे क्योंकि उन्हें क्वार्टर फाइनल में रेड कार्ड दिखाया गया था।